Welcome to YouTube channel YRS class में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों prashnawali-2B चैप्टर आपका है बहुपद, इसमें दोस्तों मैंने आप लोगों को प्रश्नावली 2A में प्रश्न नंबर 1 के जो 10 खंड थे, इसके पहले के वीडियो में मैंने अच्छे तरीके से आप लोगों को पढ़ा दिया था। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। आइए दोस्तों prashnawali-2B का प्रश्न नंबर 2 आपके सामने यहाँ से कह रहा है। तो दोस्तों यहाँ प्रश्न नंबर 1 आपके सामने कह रहा है, निम्नलिखित बहुपदों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों और गुणांकों के बीच संबंध की जांच कीजिए। जैसा कि दोस्तों आपको पता होना चाहिए, जिस चर की अधिकतम घातें 2 होती हैं, दो घात बहुपद कहलाता है। और दोस्तों दो घात बहुपद के लिए दो शून्यक दोस्तों होता है, जिसे दोस्तों हम अल्फा और बीटा कहते हैं। अब दोस्तों यहाँ से फार्मूला होता है मूलों का योगफल, अर्थात दोस्तों जो अल्फा प्लस बीटा है इसका सूत्र होता है, अर्थात यहाँ से मूलों का योगफल बराबर होता है माइनस बी अपान ए। और दोस्तों दूसरा होता है मूलों का गुणनफल बराबर होता है सी अपान ए। तो दोस्तों prashnawali-2B में जितनी भी सवालें हैं उन सभी सवालों में मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल के जो भी सूत्र है उसको हम लगाएंगे। अब दोस्तों प्रश्न नंबर 1 के 3 खंड है। पहला खंड आपके सामने यहाँ से आता है x square minus two x minus आठ, दूसरा है four x square minus four x plus one, और दोस्तों तीसरा यहाँ से है six x square minus seven x minus three. तो दोस्तों प्रश्नावली वन टू बी में प्रश्न नंबर 1 में 3 खंड हैं। तो दोस्तों इस पूरे प्रश्न में हम प्रश्न नंबर 1 के तीनों खंडों को अच्छे तरीके से हम पढ़ेंगे। अब दोस्तों प्रश्न नंबर 1 आपके पहला यहाँ से है x square minus two x minus आठ, और दोस्तों शून्य ज्ञात करने के लिए बहुपद का मान 0 के बराबर किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ से लिखेंगे शून्यकों के लिए, क्या दोस्तों लिखेंगे, शून्यकों के लिए, शून्यकों के लिए दोस्तों जो बहुपद दिया है x square minus two x minus eight बराबर दोस्तों हो जाता है 0। अगर दोस्तों कहीं भी बहुपद दिया है, शून्य ज्ञात करना है, और दोस्तों शून्य ज्ञात करने के जो भी बहुपद दिया होता है उसका मान 0 के बराबर कर दिया जाता है। अब दोस्तों करते क्या है, इसका हम गुणनखंड कर देते हैं। दोस्तों यहाँ से एक मान सकते हैं 8 इकंडम दोस्तों 8 होता है, और दोस्तों 8 को हम इस प्रकार से तोड़ना है ताकि घटाने पर दोस्तों हमें बीच का पद 2 मिलना चाहिए। दोस्तों यहाँ से लिख सकते हैं 8 इकंडम दोस्तों 8 होगा, और दोस्तों इस 8 को हम लिख सकते हैं 4 दूनी 8। अगर दोस्तों 4 में हम यही 2 घटा दें तब दोस्तों 2 इस बहुपद का मध्यपद 2 मिल जाएगा।
अब दोस्तों करते क्या है यहाँ से, तो यहाँ से लिखेंगे यक्स स्क्वायर माइनस, और दोस्तों जो दो है इस दो को लिख सकते हैं चार माइनस दो, तो यहाँ से लिखेंगे चार माइनस दो यक्स माइनस आठ बराबर दोस्तों जीरो। तो यक्स स्क्वायर माइनस चार गुणे यक्स दोस्तों होगा चार यक्स माइनस माइनस दोस्तों plus two x minus eight बराबर जीरो हो गया। अब दोस्तों यहाँ से करते क्या है, चार पद हैं, दो दो पद का हम यहाँ से दोस्तों कॉमन करेंगे। और दोस्तों यक्स स्क्वायर माइनस चार यक्स में तो यक्स दोनों पद में है दोस्तों, तो यक्स हम कॉमन कर लेंगे, यहाँ से बचेगा यक्स माइनस चार और दोस्तों प्लस दो कॉमन करने के बाद यक्स माइनस और दोस्तों दो के पहाड़े में आठ जो होगा आपका चार बार पे आ जाएगा, बराबर दोस्तों जीरो हो गया। अब यहाँ से करते क्या है, दोनों ब्रैकेट में यक्स माइनस चार इसको लिखेंगे एक बार और यक्स प्लस दोस्तों क्या हुआ दो आपका बचा बराबर दोस्तों दिया है जीरो। अब दोस्तों करते क्या है, शून्य ज्ञात करने के लिए ये दोनों जो मान है यक्स माइनस चार यक्स प्लस दो, ये दोस्तों मान कर देते हैं जीरो के बराबर। तो यहां से दोस्तों होगा यक्स माइनस चार बराबर जीरो, यक्स बराबर दोस्तों चार हो गया। और दोस्तों दूसरा है यक्स प्लस टू बराबर जीरो, यक्स बराबर दोस्तों माइनस टू हो गया। दोस्तों माइनस चार का पक्षांतर प्लस चार और दोस्तों प्लस दो का पक्षांतर माइनस दो हो गया। अब दोस्तों आपको ये ध्यान देना है, पहले मान को हम दोस्तों अल्फा मान लेंगे और जो दूसरा मान है इसे दोस्तों हम मान लेते हैं बीटा। और दोस्तों यहां से लिखेंगे संबंध की जांच। क्या दोस्तों लिखेंगे, संबंध की जांच। दोस्तों शून्य क्या क्या आ गया, यक्स का मान चार है और दोस्तों यक्स का मान माइनस दो है, यही दोस्तों इस पूरे बहुपद का शून्यक हो गया। और दोस्तों संबंध की जांच करने के लिए ये जो फार्मूला आपके सामने है, मूलों का योगफल बराबर माइनस बी अपान ए। और दोस्तों आपको ये समझ लेना है बी क्या है ए क्या है। दोस्तों जो बी होगा वह यक्स का गुणांक होगा, यानी यहाँ पर दो है दोस्तों। और दोस्तों जो आपका ए है वह दोस्तों यक्स स्क्वायर का गुणांक होता है। अगर दोस्तों गुणांक कुछ नहीं तो यहाँ से एक मानते हैं ना। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे संबंध की जांच में, इसलिए मूलों का योगफल बराबर माइनस दोस्तों बी अपान ए। और दोस्तों यहाँ से जो अल्फा है वह मान कितना है दोस्तों, चार है प्लस और दोस्तों बीटा का मान माइनस दो है बराबर दोस्तों माइनस, जबकि दोस्तों बी क्या है, बी दोस्तों होता है यक्स का गुणांक। और दोस्तों गुणांक कितना दिया है बी का, माइनस दो दिया है। और दोस्तों बटे में एक है ही है, तो यहां से लिखेंगे माइनस दो और दोस्तों बटे में ए का मान एक है। अब दोस्तों चार प्लस माइनस का माइनस दो बराबर दोस्तों माइनस माइनस प्लस और दोस्तों दो में एक से भाग करने पर दो मिलेगा।
अब करते क्या है, चार से दोस्तों दो गया, आपको दो बराबर दो मिला, अर्थात दोस्तों यहाँ से एल एच एस बराबर दोस्तों क्या हो गया, आपका आर एच एस मिल गया। अब दोस्तों यहाँ से करते क्या है, अगला होगा मूलों का गुणनफल बराबर दोस्तों होता है सी अपान ए। और दोस्तों यहाँ से जो अल्फा है उसका दोस्तों मान क्या दिया है, चार दिया है, गुणे में दोस्तों बी का मान माइनस दो है और दोस्तों बराबर सी क्या दोस्तों होता है, सी होता है दोस्तों अचर पद, जिसमें एक्स स्क्वायर एक्स ना लगा हो, अर्थात दोस्तों अचर पद जो होता है वह एकदम किनारे लिखा जाता है। अर्थात दोस्तों ए का मान एक, बी का मान माइनस दो और दोस्तों सी का मान माइनस आठ होगा। तो यहाँ से दोस्तों क्या होगा आपका, सी का मान माइनस आठ और दोस्तों ए का मान एक ही रहेगा। अब दोस्तों करते क्या है, माइनस आ गया, पहले चार दूनी दोस्तों आठ होता है बराबर दोस्तों माइनस आठ, दोस्तों एक से भाग करने पर संख्या में कोई परिवर्तन होता नहीं। अब दोस्तों यहाँ से क्या होगा, दोनों पक्ष का मान बराबर यहाँ से लिखेंगे, इसलिए एल एच एस बराबर दोस्तों क्या होगा, आर एच एस। दोस्तों यहाँ से लिखेंगे अतः, अतः संबंध की जांच, संबंध की जांच सत्य है। क्या है दोस्तों, सत्य है। आशा करते हैं दोस्तों prashnawali-2B का प्रश्न नंबर एक जो पहला खंड है इसे अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आइए दोस्तों अब चलते हैं प्रश्न नंबर एक का प्रश्न नंबर दूसरा खंड हल करते हैं और दोस्तों प्रश्न नंबर तीसरा खंड भी अच्छे तरीके से हम हल करते हैं। अब दोस्तों दूसरा पार्ट आपके सामने आता है four S square minus four S plus one और दोस्तों यहाँ से लिखेंगे शून्य के लिए, क्या दोस्तों लिखेंगे शून्य के लिए। और दोस्तों जब शून्य के लिखते हैं तो जो भी बहुपद दिया होगा यहाँ से four S square minus four S plus one दोस्तों बराबर होगा जीरो। और दोस्तों यहाँ से अगर इसकी बात की जाए यहाँ से तो दोस्तों इस जो फोर एस है इसे दोस्तों लिख सकते हैं टू एस का होल स्क्वायर और दोस्तों जो प्लस वन इसे लिख सकते हैं प्लस वन का भी होल स्क्वायर और दोस्तों बराबर दिया है जीरो। और दोस्तों A square plus B square दोस्तों माइनस टू ए का मतलब दोस्तों आपका होगा टू एस और दोस्तों बी का मतलब होगा एक। तो दोस्तों जो आपका टू एस है अगर इसे ए माने तो A square plus B square minus two A B, तो दोस्तों सूत्र होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, अर्थात दोस्तों यहाँ से होगा टू एस माइनस वन का होल स्क्वायर बराबर दोस्तों जीरो होगा। जैसे कि दोस्तों टू एस माइनस वन जो है इसकी घात दो है दोस्तों, इसे हम दो बार लिख सकते हैं। टू एस माइनस वन दोस्तों टू एस माइनस वन बराबर दोस्तों जीरो होगा। और यहाँ से शून्य ज्ञात करने के लिए दोनों मान दोस्तों कर देते हैं जीरो के बराबर। टू एस माइनस वन बराबर जीरो, टू एस माइनस वन बराबर दोस्तों जीरो हो गया। अब यहाँ से करते क्या है, टू यस बराबर दोस्तों माइनस एक का पक्षांतर प्लस एक, दोस्तों यहाँ से यस बराबर होगा एक बटे दो। सेम इसी प्रकार टू यस बराबर दोस्तों एक होगा और यस बराबर होगा एक बटे दो। जैसे कि दोस्तों जो आपका यस पहला है यह आपका अल्फा का मान होगा और दोस्तों जो आपका यस बराबर एक बटे दो आया है आपका बीटा का मान हो गया। अब दोस्तों यहाँ नहीं, यहाँ पर अल्फा और बीटा का मान जो आया यानी जो दो शून्य आया वह दोनों मान बराबर है। अब दोस्तों इसे लिखेंगे इसलिए संबंध की जांच, इसलिए संबंध की संबंध की जांच। और दोस्तों यहां से लिखेंगे सूत्र, चूंकि मूलों का योगफल बराबर माइनस बी अपान ए, और दोस्तों अल्फा का भी मान एक बटे दो और दोस्तों बीटा का भी मान एक बटे दोस्तों दो दिया है, बराबर दोस्तों माइनस, और दोस्तों यहाँ से बी का मान क्या होगा, दोस्तों बी होता है यस का गुणांक, अर्थात दोस्तों यहाँ से होगा माइनस चार, तो यहाँ से लिखेंगे माइनस चार, और दोस्तों जो आपका ए है वह दोस्तों आपका होता है यस स्क्वायर का गुणांक, दोस्तों क्या है चार है। दोस्तों यहाँ से होगा आपका जो ए का मान होगा वह दोस्तों आपका चार हो गया। अब दोस्तों करते क्या यहाँ से एक बटे दो प्लस एक बटे दो, अर्थात दोस्तों यहाँ नहीं दोनों यहाँ पर हाफ है, जब हाफ हाफ जुड़ता है तब दोस्तों एक मिल जाता है, और दोस्तों माइनस माइनस प्लस तो दोस्तों चार बटे दोस्तों चार मिलेगा, दोस्तों एक बराबर आप कट करके यहाँ से एक मिल गया। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे एल एच एस बराबर दोस्तों क्या हो गया आर एच एस, अर्थात दोस्तों बाएं पक्ष का मान क्या हो गया दाएं पक्ष के बराबर आ गया। अब दोस्तों अगला यहाँ से लगा देते हैं मूलों का गुणनफल, इसलिए दोस्तों लिखेंगे अल्फा इंटू बीटा बराबर सी अपान ए, और दोस्तों अल्फा का मान एक बटे दो और दोस्तों गुणे बीटा का मान भी दोस्तों क्या एक बटे दो दिया है, और दोस्तों यहाँ से सी जो है, सी दोस्तों क्या होता है आपका अचर पद होता है, और दोस्तों अचर पद कितने किनारे दिया एक ही दिया है, और दोस्तों ए क्या है, ए दोस्तों होता है एस स्क्वायर का गुणांक चार है, यानी दोस्तों ए का मान चार, बी का मान माइनस चार और दोस्तों सी का मान एक हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ से लिखेंगे सी का मान दोस्तों कितना है एक है और दोस्तों ए का मान चार है, तो दोस्तों अंश का गुण अंश में कर दो एक इकन्नम एक बटे दो दूनी दोस्तों चार होगा बराबर दोस्तों एक बटे चार होगा। अर्थात दोस्तों यहाँ से हुआ क्या, तिरछा गुणा कर दो चार इकन्नम दोस्तों चार बराबर चार, और दोस्तों यहाँ यहाँ पर भी एल एच एस का मान जो होगा वह दोस्तों आर एच एस के बराबर हो गया। अर्थात दोस्तों यहाँ से लिखेंगे अतः संबंध की जांच, संबंध की जांच सत्य है। दोस्तों सत्य क्यों है? क्योंकि दोस्तों दाएं पक्ष का मान बाएं पक्ष के बराबर है और ऊपर भी दोस्तों क्या है, एक एक बराबर आया है। तो दोस्तों आशा करते हैं prashnawali-2B का प्रश्न नंबर एक का जो दूसरा खंड है इसे अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे दोस्तों अब चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरा खंड, इसे अच्छे तरीके से हम हल करते हैं। अब दोस्तों तीसरा खंड आपके सामने यहाँ से आता है सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस तीन, और दोस्तों नीचे लिखेंगे शून्य के लिए। और दोस्तों जब शून्य के लिखते हैं तो जो आपका बहुपद होगा वह दोस्तों आपका जीरो के बराबर हो जाता है। अब दोस्तों तीन छंग अट्ठारह, दोस्तों अट्ठारह को हमें इस प्रकार से तोड़ना है, गुणनखंड करना है, ताकि दोस्तों घटाने पे लाना है सात बीच का पद। दोस्तों यहाँ से लिख सकते हैं नौ दूनी अट्ठारह, दोस्तों गुणा करने पर अट्ठारह मिलेगा, लेकिन जब इसी नौ को हम दो में घटा देंगे तब दोस्तों बीच का पद आपको सात मिल जाना चाहिए, जैसा कि यहाँ पर मिल भी रहा है। तब दोस्तों यहाँ से होगा सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस, अब दोस्तों जो सात है इसे दोस्तों लिख सकते हैं नौ माइनस दो, तो यहाँ से लिखेंगे नौ माइनस दो यक्स माइनस तीन बराबर दोस्तों जीरो हो गया। दोस्तों six x square minus nine x minus minus plus, यानी दोस्तों इस माइनस का गुणा इस जो ब्रैकेट में माइनस में दोस्तों है इसका गुणा होता है, तो दोस्तों माइनस माइनस दोस्तों प्लस हो गया, दो गुणे एक्स दोस्तों होगा आपका दो एक्स माइनस तीन बराबर दोस्तों जीरो हो गया। अब दोस्तों यहाँ से करते क्या है, इन दोनों में दोस्तों हम तीन कॉमन कर लेंगे, तीन एक्स, यानी दोस्तों पहले और दूसरे पद में दोस्तों हम तीन कॉमन कर लेंगे। अगर दोस्तों तीन एक्स कॉमन करेंगे दोस्तों तीन के पहाड़े में छः दो बार पे आता है, माइनस दोस्तों तीन के पहाड़े में दोस्तों नौ जो होगा तीन बार पे आता है। अब दोस्तों प्लस ए कॉमन करने के बाद टू एक्स माइनस थ्री बराबर दोस्तों जीरो हो गया, यानी जो आपका दूसरा ब्रैकेट है इसमें दोस्तों कोई संख्या कॉमन किया गया नहीं। अब दोस्तों करते क्या है, दोनों ब्रैकेट में सेम संख्या है, तो टू एक्स माइनस थ्री बराबर और दोस्तों three x three x plus one बराबर दोस्तों क्या हो गया आपका जीरो हो गया। यानी दोस्तों जो दो ब्रैकेट में सेम संख्या आया है इसको दोस्तों लिखा जाता है एक बार, और दोस्तों तीन एक्स प्लस एक इसको लिखा बगल में। अब दोस्तों करते क्या है, यहाँ से दोनों जो पद हैं वह जीरो के बराबर, अर्थात दोस्तों यहाँ से होगा टू एक्स माइनस तीन बराबर जीरो, टू एक्स बराबर दोस्तों तीन जो माइनस तीन का पक्षांतर प्लस तीन, और दोस्तों यहाँ से एक्स बराबर तीन बटे दो, अर्थात दोस्तों जो अल्फा का मान आ गया, पहला जो शून्यक आया वह आपका यक्स का मान तीन बटे दो आ गया। अब दोस्तों बगल में क्या है, तीन यक्स प्लस एक बराबर जीरो, तीन यक्स बराबर दोस्तों माइनस एक दोस्तों यक्स बराबर माइनस एक बटे तीन। ये दोस्तों क्या आपका है बीटा का मान आ गया, यानी दोस्तों पहला शून्य यक्स बराबर अल्फा बराबर तीन बटे दो, दूसरा शून्य बीटा बराबर आ गया दोस्तों माइनस एक बटे तीन। अब दोस्तों करना क्या, हमें यहां से लिखना है संबंध की जांच, इसलिए संबंध की जांच। तो यहां से दोस्तों क्या होगा, मूलों का योगफल जिसे दोस्तों लिखा जाता है अल्फा प्लस बीटा से, और दोस्तों सूत्र होता है माइनस बी अपान ए, और दोस्तों अल्फा का मान तीन बटे दो दोस्तों प्लस बीटा का दोस्तों मान है माइनस एक बटे तीन बराबर दोस्तों क्या माइनस, और दोस्तों बी क्या होगा, बी होता है यक्स का गुणांक, और दोस्तों यक्स का जो गुणांक है वो आपका माइनस सात है, और दोस्तों अचर पद अर्थात सी का मान माइनस तीन, और दोस्तों ए का मान होगा आपका छह। दोस्तों यहां से होगा आपका माइनस, जबकि दोस्तों बी का मान है यहां से माइनस सात, और दोस्तों बटे में जो ए है, ए का मान दोस्तों कितना है छह, और दोस्तों तीन बटे दो प्लस माइनस का माइनस एक बटे तीन बराबर दोस्तों माइनस माइनस प्लस सात बटे दोस्तों छह मिला। तो दोस्तों तीन और दो क्लास आपका छह होता है, दो पहाड़े में छह तीन बार पे जाएगा, तीन से गुणा होगा तीन, तीन त्रिका दोस्तों नौ, और दोस्तों तीन दूनी छह, दो गुणा होगा एक में दो इकन्नम दो बराबर दोस्तों सात बटे छह होगा। अब दोस्तों नौ में से दो घट करके सात बटे छह बराबर दोस्तों सात बटे छह मिल गया। तो दोस्तों कहने का मतलब इतना हुआ, जब संबंध के मैंने जांच किया और सूत्र को लगाया तब दोस्तों दोनों पक्ष का मान क्या गया आपस में बराबर। तो दोस्तों ऐसे लिखेंगे, इसलिए आर एच एस बराबर दोस्तों एल एच बराबर आर एच एस हो गया। अब दोस्तों अगला लगाते हैं, मूलों का गुणनफल बराबर दोस्तों होता है सी अपान ए, और दोस्तों पहला मूल कितना दिया है आपका तीन बटे दो है, और दोस्तों दूसरा दिया है माइनस एक बटे तीन, और दोस्तों सी का मान क्या होगा, दोस्तों सी होता है अचर पद अर्थात एकदम किनारे वाला मान माइनस तीन, और दोस्तों ए का मान कितना है छह है। तो दोस्तों यहां से लिखेंगे, इसलिए दोस्तों सी का मान माइनस तीन और दोस्तों ए का मान यहां से छह आ गया। अब दोस्तों तीन से तीन कट गया, तो आपको मान कितना यहां से दोस्तों मिला माइनस एक बटे दो, माइनस एक बटे दो बराबर दोस्तों तीन इकन्नम तीन, तीन दूनी छह यहाँ पर भी मिला दोस्तों माइनस एक बटे दो। दोस्तों कहने का मतलब इतना हुआ, सूत्र को लगाने के बाद अर्थात जब संबंध की जांच मैंने किया तब दोस्तों एल एच एस का मान भी आ गया आर एच एस के बराबर। अगर दोस्तों दोनों पक्ष का मान बराबर है, अब यहां से लिखेंगे अतः संबंध की जांच, संबंध की जांच सत्य है। दोस्तों सत्य क्यों है? क्योंकि दोनों पक्ष का मान आपस में बराबर आ गए, यानी मूलों का योगफल का भी मान बराबर आ गया और मूलों का गुणनफल का भी मान दोस्तों आपस में बराबर आ गए। तो दोस्तों आशा करते हैं prashnawali 2B का प्रश्न नंबर एक का जो तीन खंड है वो मैंने इस पूरे वीडियो में अच्छे तरीके से बता दिया। अगर आप यह पूरा वीडियो देख लेंगे तो प्रश्न नंबर एक अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं ये पूरा प्रश्न वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों ये पूरा प्रश्न वीडियो आप लोगों को समझ में आ गए हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और दोस्तों लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.